कायर होके युद्ध को छोड़ देने की अपेक्षा लड़ते लड़ते युद्ध में वीरगति प्राप्त करना ज्यादा श्रेष्ठ है। वही नियम यहां भी लागू होता है। कायर होके किसी चीज को, अपने मन की या बाहर की लड़ाइयों को छोड़ देने की अपेक्षा उसको लड़ते लड़ते हिम्मत के साथ हार जाना ज्यादा बेहतर है। उसको लगेगा मेरे लिए लड़ा तो है। लड़िए, अपने मन की तृष्णाओं से लड़िए, अपने मन की इच्छाओं से लड़िए, अपने मन को नीचे आने देने के लिए लड़िए। नीचे आ रहा है तो वापस ऊपर लाने के लिए। ये ऐसा युद्ध है अविरत चलने वाला, जिसमें सतत एक युद्ध है। अगर ये युद्ध नहीं है और अगर आप संधि कर लेते हैं, फिर भी कहीं ना कहीं अंतर्मन में किसी ना किसी चीज का युद्ध तो आपके भीतर बना हुआ है ही। जब तक कि हमारा लक्ष्य ईश्वर की प्राप्ति संपूर्ण नहीं होता, तब तक ये जारी है, तब तक ये यात्रा जारी है। इसीलिए लड़ना है आपको, इसीलिए उठना है आपको। आपको पसंद है नहीं पसंद है, पर ईश्वर को पसंद है इसीलिए उठना है, उसे पसंद है इसीलिए करना है। बहुतों की पसंद का तो आपने बहुत बार कर ही लिया है, है ना? कुछ मिला क्या? कुछ मिला क्या? बहुतों की पसंद का किया होगा ना आपने? किया? बेटे की पसंद का, माँ की पसंद का, पिता की पसंद का, बच्चों की पसंद का, पड़ोसियों की पसंद का, यहाँ तक कि जब साड़ियाँ और शर्ट पहन के निकलते हो तो दुनिया को कैसा लगेगा, क्या पसंद आएगा, वो पहनते हैं, है ना? शादियों में जाने की रुचि नहीं होती फिर भी <laughs> hi, hello, nice to meet you, nice to meet you नहीं होता है, फिर भी कहना तो पड़ता है ना। हमें बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर, अंदर तो जल रहा होगा उसको देख के, क्या पता, फिर भी कहना पड़ता है। तो आप उसको अच्छा लगे, उसको कितनी बार दिन में कई कई बार कितना कुछ करते हो जो दूसरों को अच्छा लगता है। हम्म? क्या कभी उस ईश्वर को अच्छा लगे ऐसा कुछ किया क्या? अगर जिस दिन हम ऐसा सोचकर चलते हैं, वो हमारी सबसे बड़ी बंदगी हो जाएगी उसकी, चाहे वो कर्म कोई सा भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, चाहे वो कर्म कोई भी छोटा हो। रैदास ने तो चमड़े उखाड़ने का काम कर लिया, फिर भी उसको चमड़े उखाड़ते उखाड़ते ज्ञान हो गया। धन्ना जाट को सिलबट्टे में हो सकता है, नामदेव को कुत्ते में हो सकता है, हमको क्यों नहीं? क्योंकि हमारा लक्ष्य उसकी प्रसन्नता शायद है ही नहीं। हम दुनिया में बहुतों को प्रसन्न करने के लिए चल रहे हैं, ईश्वर को प्रसन्न करने के लिए नहीं चल रहे।
अपने आप को खुश करते हैं, थोड़ी सी बीमारी क्या आ जाती है और लुढ़क जाते हैं। क्या हुआ? कुछ नहीं, खिलाया पिलाया ना इसको, चार चार घंटे सजाया वजाया, कितना तो आईने में खड़े रह के कैसे कैसे कपड़े पहने होंगे, एक उतारे होंगे दूसरे पहने होंगे, कैसे लग रहे हैं देखे होंगे, अच्छे नहीं लग रहे होंगे सजे होंगे, ये लिपस्टिक अच्छी नहीं लग रही दूसरी लगाई होगी, ये टाई सूट नहीं कर रही दूसरी ली होगी, कितना कुछ, कई कई घंटे हमने अपने आप को सजाने में। और अगर जिस जिस जगह पर हम सज कर जा रहे हैं वहां आ गया सिर दर्द या पेट दर्द, सब सजना गायब है, खत्म, कुछ मजा ही नहीं कहीं भी। शरीर धोखा देता है, मन भी धोखा देता है, सब कुछ धोखा देता है जिन जिन के लिए हम चलते हैं। एक परमात्मा जो धोखा नहीं देता, कुछ क्षण उसके लिए भी तो जिंदगी गुजारना धन्य हो जाएगी। बस उस पर विचार करें, हमारा कितना समय ईश्वर की प्रसन्नता के लिए जाता है, अपने आप की खुशी के लिए, मैं मुझे खुशी हुई इसीलिए कर रहा हूँ, उसको खुशी हुई इसीलिए कर रहा हूँ, उसको खुशी हुई इसलिए कर रहा हूँ। ईमानदारी से हम ईश्वर की खुशी के लिए क्या करते हैं? ईश्वर की प्रसन्नता प्राप्त करने के लिए कौन सा कर्म करते हैं? उसकी प्राप्ति के लिए जीवन का कुछ हिस्सा ज़रूर होना चाहिए कि उसको लगना चाहिए कि हाँ कोशिश तो कर रहा है, बस उस बहरे की तरह मुझे सुनाई नहीं देता पर उसको देता है, मुझे दिखाई नहीं देता पर उसको तो दे रहा है। ऐसे ही एक बहुत साल पहले हम एक नर्मदा किनारे गए थे, एक वृद्धा माता जी थी, नब्बे साल नब्बे साल से भी उनकी उम्र कुछ ज़्यादा थी, आंखें कमज़ोर थी और एक छोटी सी कुटिया में रहती थी। मेरा वहाँ से निकलना हुआ तो तो कुछ पढ़ रही थी और कुछ बोल रही थी, बोल रही थी तो मैंने खिड़की से झांका, खिड़की से झांका तो वो गीता उल्टी पकड़ी हुई थी और गीता उल्टी पकड़ी हुई थी और कुछ कुछ बोल रही थी। मुझे बहुत आश्चर्य हुआ कि वो गीता पढ़ रही है और वो उल्टी पकड़ के कैसे पढ़ रही है। मैं सोचा इसको अभ्यास है इतना कि उल्टी पकड़ रही है, उल्टे से गीता बोल रही है, समझे क्या आप? पर कि मुझे ऐसा कि कुछ इसके पास सिद्धि विद्धि होगी कि क्या है कैसा। तो हम घूम के उसके उसके पास गए तो उसको तो बहुत कम दिखाई दे रहा था, दिखाई भी नहीं दे रहा था। जब तक कि मैंने उसको हाथ नहीं लगाया तब तक उसे ये भी नहीं पता चला कि कोई आया है। हाँ, उसको आभास हो रहा था परछाई से कि हाँ, जैसे अंधेरा और प्रकाश होता है ना, कि कोई जब दरवाजे से कुछ कोई आता है तो अंधेरा जैसा दिखता है। तो उसने तब उसने पूछा कि कौन है? तो मैंने उसको बोला अम्मा आप क्या पढ़ रही हैं? तो बोले गीता पढ़ रही हूँ। मैंने कहा आप क्या क्या बोल रही हैं, गीता क्या पढ़ रही हैं, गीता तो आपने उल्टी पकड़ी हुई है।
बोले नहीं बस यही बोल रही हूँ कि यही गीता तूने सुनाई थी ना अर्जुन को, आज वही मैं पढ़ रही हूँ, मेरा भी उसी तरह उद्धार करना जैसे अर्जुन का किया। मैंने कहा सारी देर आप यही बोल रही हैं? हाँ। तो आपने गीता क्यों पकड़ी है? बोले उसको पता तो चले कि तेरी गीता मैं पकड़ रही हूँ। तो मैंने कहा उल्टी पकड़ी है आपने। बोले मुझे पढ़ना थोड़ी आता है, मुझे पढ़ना नहीं आता है, पर मैं ये कर्म इसीलिए कर रही हूँ कि उसको पता चले कि मैं इसीलिए लेके बैठी हूँ कब से, कि जिस तरह तुझे अर्जुन का उद्धार युद्ध के मैदान में करना था, इस संसार के मैदान में मेरा भी उद्धार तूने करना है अर्जुन की तरह। मैं यही कह रही हूँ। ऐसे व्यक्तियों का मंगल नहीं हो सकता तो क्या ही हो सकता है, इन लोगों का कुछ और हो ही नहीं सकता। जो ईश्वर के निमित्त कर्म करता है, ईश्वर की प्रसन्नता तो अवश्य पाता है। और बाकियों के निमित्त आप कहोगे तो हम पति के लिए ना जिए, पत्नी के लिए नहीं, आप जितनों के लिए जी रहे हैं ना, जी के देख लीजिए, पाँच छः साल जाने दीजिए, फिर आप बताइएगा। और जो लोग जी के देखे हैं, जिन्होंने जिनके लिए जिया है, वो क्या साथ देता है अंत तक? नहीं देता, नहीं देता। ये लगभग सभी का अनुभव, सभी का। तो हम किसी के लिए ना जिए, हम फिर से कहते हैं, निष्काम भाव पूर्वक कर्तव्य का निर्वहन करने वाला व्यक्ति कहीं बंधता नहीं है, पर अपेक्षा से किए गए तमाम कर्मों को बंधन है, दुख है, रोग है, शोक है, बेचैनी है, भय है, निंदा है, सब कुछ उसके पीछे लगा हुआ है। इसीलिए अपेक्षा रहित होकर केवल कर्तव्य का निर्वहन करने के लिए कर्तव्य कर्म करने वाला व्यक्ति भी मुझे प्राप्त होता है, क्योंकि यही गीता कहती है। ये भी आप उसी की प्रसन्नता के लिए करोगे अगर आप ये करते हो, क्योंकि ये वो बोलता है, हम नहीं। ये krishna बोल रहा है, krishna की गीता बोल रही है, ये भगवान स्वयं बोल रहे हैं, इसीलिए हमको ऐसा करना है। ये भी तो उसी के लिए करोगे ना आप। बस आपको पता होना चाहिए आपके जीवन में कौन सा ऐसा कर्म है जो आप उसके लिए कर रहे हैं। एक कर्म तो ऐसा होना चाहिए जो आप उसके लिए कर रहे हैं, अपनी खुशी के लिए नहीं कर रहे हैं आप। आपको अच्छा लग रहा है इसीलिए नहीं कर रहे हैं, आपको अच्छा लग रहा है कि आप उसकी मर्जी पूरी कर रहे हैं इसीलिए कर रहे हैं। आपको तो अच्छा लग रहा है आशाएं रखना, आपको तो अच्छा लग रहा है तृष्णाएं रखना, आपको तो अच्छा लग रहा है अपेक्षाएं रखना, पर वो कह रहे हैं ना कि अपेक्षा दुखदाई है इसीलिए मुझे नहीं रखनी है। वो कह रहे हैं ना कर्म करना है पर मेरा होके करना, इसीलिए मुझे करना है।